Hello everyone, welcome to food physiology with Dhwani. आज की हमारी रेसिपी है aloo matar pulao और साथ में टमाटर की स्पाइसी और टेंगी chutney. सबसे पहले एक Onion, हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून Black pepper को पीस कर एक प्यूरी बना लें। अब एक कुकर में दो टेबलस्पून तेल को गरम करके उसमें वन फोर टीस्पून जीरा और एक तेज़पत्ता डालें और साथ ही अनियंस की प्यूरी को डालकर उसे अच्छे से भून लेना है। अनियंस को तब तक भूनना है जब तक तेल सेपरेट नहीं हो जाता। अब उसमें one tablespoon ginger garlic paste add करें और साथ ही हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून Garam masala, स्वाद अनुसार नमक डालकर सभी मसाले को दो मिनट के लिए भून लेना है। अब एक आलू और साथ ही हाफ कप के करीब मटर भी ऐड करके एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मैंने यहाँ एक कप रेगुलर चावल को धो के उसे हाफ एन आवर के लिए सोक करके रखा था। अब उसे भी ऐड करें और डेढ़ कप के करीब पानी डाल दें। अब ऊपर से वन टीस्पून घी ऐड करें टेस्ट को एनहांस करने के लिए और तीन सीटी आने दें। मीनवाइल chutney रेडी कर लेते हैं। उसके लिए सबसे पहले टमाटर को गैस पर रोस्ट कर लेना है जब तक कि उसकी पूरी स्किन काली नहीं हो जाती। मैंने यहाँ तीन टमाटर लिए हैं, उसे अलट पलट के सभी तरफ से अच्छे से रोस्ट कर लीजिए। जब टमाटर थोड़े ठंडे हो जाए तब उसका छिलका उतार लेना है और उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए। अब इस टमाटर को मिक्सचर में डालकर साथ ही दो Green chili और पाँच से छः कलियाँ Garlic की डाल के सभी को पीस लेना है। अब इसे एक बाउल में निकाल ले। ऊपर से एक बारीक कटा प्याज को डाल दे और एक मुट्ठी के करीब धनिया को भी ऐड करें। ऊपर से हाफ टी स्पून नमक, one four teaspoon black salt, half teaspoon जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून Red chilli और वन टीस्पून Oil डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हमारी टमाटर की स्पाइसी और टेंगी chutney एकदम रेडी है, उसे एक बाउल में निकाल लेंगे। Aloo matar pulao भी एकदम रेडी है, उसे भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। Aloo matar pulao को इस tamatar chutney के साथ सर्व करें और एंजॉय करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.